तो आज है 16 सितंबर 2021 तेजा दस है। teja dashmi की कथा सुनेंगे। तो tejaji का विवाह बचपन में पेमेल से हो गया था, परंतु शादी के कुछ समय बाद उनके पिता और पेमेल के मामा में कहासुनी हो गई और पेमेल के मामा की मृत्यु हो गई। इस कारण tejaji को उनके विवाह के बारे में नहीं बतलाया गया। एक बार उनकी भाभी ने तानों के रूप में यह बात कह दी कि तब तानों से दुखी हो ससुराल का ठिकाना जानकर लीलन घोड़े पर सवार होकर पत्नी पेमल को लेने गए। तो रास्ते में tejaji को एक सर्प आग में जलते हुए मिला। उन्होंने सर्प को बचा लिया, किंतु सर्प जोड़े से बिछुड़ जाने के कारण क्रोधित हुआ और उसने डसने लगा। तब उन्होंने लौटाते समय डस लेने का वचन दिया और ससुराल की ओर बढ़ने लगे। किसी के कारणवश ससुराल में tejaji को तिरस्कार का सामना करना पड़ा। तो tejaji की प्रथम भेंट पेमेल से उनकी शैली लाखा गुजी के घर पर हुई। तो पत्नी की सहेली लाखा नाम की गुजी की गायों को मेहर के मीणा चुरा कर ले गए थे। तो लाखा की विनती सुन tejaji ने वचन दिया। tejaji ने लुटेरों से संघर्ष कर गायों को छुड़ाया और इस गो रक्षा युद्ध में tejaji अत्यंत घायल हो गए और वापस लौटते समय सर्प को दिए हुए वचन की पालना करते हुए पूरे शरीर पर घाव होने के कारण जीभ पर कटवाया। किशनगढ़ के पास सुरसरा में सर्पदंश के कारण भाद्रपद शुक्ला दशमी तिथि संवत को उनकी मृत्यु हो गई और उनकी पत्नी पेमेल ने भी उनके साथ अपने प्राण त्याग दिए। उस सर्प ने tejaji की वचनबद्धता से प्रसन्न होकर उन्हें वरदान दिया। इसी वरदान के फलस्वरूप tejaji को sapo ke devta के रूप में भी माना जाता है। गांव-गांव में tejaji के देवरे व थान में tejaji की अश्वारोही मूर्ति के साथ नाग देवता की मूर्ति होती है। विशेष रूप से tejaji को जाटों का देवता माना जाता है। तो ये थी teja dashmi की कथा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हरे कृष्णा।